अब समझ लीजे है कि object की kinetic energy क्या है zero कि भापपर क्या नहीं कर रहा है वो motion नहीं कर रहा है और जब कोई motion नहीं कर रहा है object तो उसकी kinetic energy zero होगी और जब kinetic energy zero at highest point then potential energy should be maximum potential energy maximum होग इसकी और जब object को drop करेंगे तो potential energy will decrease but kinetic energy will increase वो मैंना आपको बता दिया final point क्या होगा last match just hitting the ground just before hitting the ground the ball potential energy zero होगी बट kinetic energy उसकी होगी maximum यही बात when we throw on stone when we throw a stone in about direction then kinetic energy will be decrease क्योंकि वारसविटी क्या होगा degrees होगा तो kinetic energy क्या होगा decrease होगा लेकिन उपर से उपर जैसे पहुंचेगा maximum point पे हो maximum height पे पहुंचेगा उस height पर उसकी potential energy क्या होगी maximum but can't degree क्या होगी जीरो और जैसे वहां से निच्चे गिरेगा फरिया वाली condition है जाएगी तो आप समझ पाइस बात कोई की नहीं समझ पाई अब कुछन आता है एक और इसमें जो pendulum होता है को कि अबर चलता है सब्सक्राइब आंतर एक तो कलुए और च्कू रहा और तो क्यों निखिक्यों चैन्य इसको इसके इनर्जी नहीं मिल रहे duva करता रहता है तो पुटेंशियल अनर्जी की बात कर रहे घृँट वो नहीं है अन्य अनर्जी है अब वोशन में आगे गया तो करेट गवा उतना फिर पीच्छे गया तो इतना आगे गया उतना पीच्छे गया मतलब वह आल बेस एनर्जी आट एनी इंस्टेंट आफ टाइम पंडूलम simple pendulum energy को क्या करता है conserve करता है तो adding डालिए conservation of energy in a simple pendulum conservation of energy in a simple pendulum conservation of energy in a simple pendulum कि अथान तो अपनान एट रड़े जड़े कि अश्चेब तो लगे ऑनदाने का लिए अभ़े प्राइब के शोड़े प्लेट कि रज़ें प्राइब को व्राइब प्रेट चाने है